पीम मोदी के दौरे से दो दिन पहले जम्मू के सुजवा आर्मी कैब के पास आतंकी हमला एक जवान शहीत सुरक्षा बलो ने जहशे मुहमत के दो आत्म घाती हमलावरों को घेरा जम्मो कश्मीर के बारा मुला में आतंकियों से सुरक्षा बलू के मुटभेड जारी अब तक लश्कर के टॉप कमांडर यूसफ कांतरू समेथ तीन आतंकी धेर चार जमान भी घाया एनाईये के साप्ता दिवस अमारों में बोने केंद्री ग्रेबंतरी अमिच्शाह जम्मो कश्मीर में हो रहा है आतंकियों के स्लीपर सेल का सफाया नरेंद्र मोधी सरकार आतंक वाज के विरूद में जीरो टॉलरंस की नीटी बना कर आगे बढ़ रही थी दिली बेरक्षा मंतरी राजनात सिंग आज डिफेंस कनेक्ट 2.0 का उट घाटन करेंगे स्वदिशी नवाचार को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप बड़ी कम्पनियों और सश्रस्तरवालों को एक मंच पर लाने के लिए एक दिन का कारिक्रम दिले की जागीरपूरी हिंसा के बाद आज पहला शुक्रवाद जुमे की नमास को लेकर अलर्ट पर पुलिस सीसे टीवी कैमरों से की जा रही है निगराने जागीरपूरी हिंसा पर सियसे जारी टीमसी और समाजवादी पार्टी का प्रतिनिदी मंडल आज घटना सलका दोरा करेगा जागीरपूरी में दो हफते तक बुल्डोजर पर ब्रेक सुप्रीम कोट का यथा सिती बनाय रखने का आदेश का कारवाई चलती रही तो गंबीरता से लेंगे दो हफते बाद अगली सुनवाई सुप्रेम कोट के आदेश के बाद टेश चलने पर नाराजगी जताई सुनवाई के दौरान या चुका करता के वकील ने कहा जागीरपूरी में बिनन नोटिस कारवाई हुई MCD के वकील ने कहा नोटिस दिये गए थे जहांगीरपुरी में बुल्डोजर के अक्शन वाली जगह पर सियासी दोरे कल कॉंग्रेस सेताओ कर दल पहुचा पुलिस ने ज्यादा आगे जाने नहीं दिया अजय माकन बोले खुले आम कानून तो आ जा रहा है जहांगीरपुरी में बुल्डोजर थमा लेकिन नहीं थम रही है सियासत कॉंग्रेस की बाद आम आदनी पार्टी की नेता भी घटना स्तर पर पहुचे बुल्डोजर के आक्शन पर कॉंग्रेसान से सची धरूर का बड़ा बयान कहा साफ है कि एक संदिश दिया जा रहा है हमें तो लग रहा है कि एक संदिश दे रहे हैं एक संदिश को कि आप लोग के स्टेटिस इस देश में अभी बदल गए हैं और हम तै करेंगे आप किस किसम से जीएंगे इसमें जहांगीरपुरी हिंसा और बुल्डोजर विवात के बीच केंद्रे मंत्री घ्रीडास सिंग ने कहा एनारसी कानून लागू करने का सही समय आ गया है जहांगीरपुरी हिंसा पर शिक्सने नेतफ संजेर राउत का बयान कहा हिंसा का कौन जिम्मदार है ये सब जानते हैं, पूरे देश का माहल खराप करने की कोशिप की जा रही है, ये देश की एकता के लिए सही नहीं है कौंग्रिस नीता सलमान खुरशीत का प्रधाल मंत्री मोदी पर निशाना कहा पीए मोदी को कोई सुझाव नहीं दे सकता काश वो हम लोगों से सुझाव मांगते वो ये भूल गए हैं कि बिना किसी भेध्भाव के शासन चलाने की कसम खाई अगर प्रधान मंत्री ये भूल गए हैं कि उन्होंने जब ओथ लिया था उन्होंने जब शपत ली थी अपनी उन्होंने कहा था कि मैं निश्पक्ष रूप से काम करूंगा और सब के लिए काम करूंगा सब का प्रधान मंतरी हो उन्होंने इसी लिए एक स्लोगन भी दिया था सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास बुल्डोजर पर विवाद के बीच मुस्लिन धन गुरू मुलाना तौकी रजा का विवादित बयान बोले सही फैस्ता नहीं लिया तो होगी महा भारत मुसल्मान सड़कों पर आ गया तो मुश्किल होगी मुलाना तौकी रजा के बयान पर यूपी के डिप्टी स्यम केशिफ प्रसाद मौरे का पलटवार कहा जेल में जगह खाली ही जो गुंड़ाई करेंगे ठीक किया जाएगा तौकी रजा के बयान पर हिंदू महासाभा का हमला स्वामी चक्रपानी बोले लगता है कि तौकी रजा और डारूल उलुम देवण ने देश में ग्रियूद कराने की पाकिस्तान सुपारी ली हुई है जांगीर पुरी में चले बुल्डोजर के खिलाफ जेन्यू में प्रदर्शन नसुआ के चातरों ने गंगा धाबा से साबर मती तक निकारा मार्च सरकार से मुआज़ा देने की मांग जांगीर पुरी में बुल्डोजर चलाए जाने के खिलाफ सडकों पर उत्रे चातर जांगीर पुरी में दंगे के आरोपी अंसार के एक और तस्वीर टीमसी नेता के साथ सामने आए अंसार बंगाल के पूर्वे मिदापुर के पारशन अजीमुल रह्मान के साथ दिखा रह्मान ने कहा फोटो तो कोई भी किसी के भी साथ खिचवा सकता है जांगीर पुरी इंसा के आरोपी अंसार शेक पर बड़ा खुला सा कत्र पंथी संगटों से जुड़ो हो सकते हैं तार अंसार और उसके साथियों पर पहले ही हत्यार और लाठी डंडे जबा करने का आरोप देले पुलिस का दावा जांगीर पुरी इंसा में कई कुख्यात गैंक्स्टर भी शामिल थे 20 से से बदमाशू के पैचान कर तलाश की जा रही है जागीर पुरी इंसा के आरोपी सोनु शिकना के आज रहनी कोट में पेशी आज खत्म हो रही है चार दिन की पुलिस नमार्ट करनाटक के हुबली इंसा के मुख्या रूपी समेत आथ आरोपी गिरपतार हनुमान जयनती के दिन हुबली में बढ़की थे इंसा हमने तारीक दे दिये समय बता दिया है और सिर्फ सैनिकों को तैयारी करने के लिए समय भी दे दिया है हनुमान चाल इसा विवाद पर नवरीत राणा को मुंबई की कारवाथ मेयर कि शुरी पेड़नेकर का जवाब कहा मातोश्री हमारे लिए मंदिर है अब पवित्र विचार वालों को अंदर आने नहीं देंगे कानपूर में इद पर सुरक्षा की मांग को लेकर मुस्लिम सवाजिक संसा ने सीम योगी को लिखा ख़त इद की नमाज के दिन कड़ी सुरक्षा की अपीड़ने यूपी में लाउट स्पीकर और माइक लगाने की नहीं मिलेगी इजासत सीम योगी ने दिया आदेश यूपी में कानून रिवस्था को लेकर सीम योगी ने आला अधिकारीयों के साथ की बैठक योगी ने कहा एक बिपत्थख चला तो अधिकारीयों पर होगी कारवाई यूपी में ईद के मौके पर सापधानी बरत्निम जुटे अधिकारी पुराना लखनों पहुंचे योगी सरकार के दो बड़े अधिकारी सुरक्षय वस्था की समीखषत यूपी के शाह जांपूर में एस्पी नेता रोशनलाल की अवैद इमारत पर चला बुल्डोजर अवैद कब्जे की जमीन पर बनाया गया था अस्पता सुप्रीम कोट में बुल्डोजर पर सुनवाई की दोरान केंदर ने मध्यप्रदेश के खरगोन में 88 हिंदों के मकान तोड़ने की जानकारी देखकर चौकाया ABP News की तफ्तीश में सामने आई सचाई इन मकानों को साथ मार्श को शड़क चौड़ी करने के लिए गिराया गया जवलपूर हाई कोट ने मध्यप्रदेश में भू माफ्या और अपरादियों के संपती पर बुल्डोजर की कारवाई के खिलाफ दायर जनित याचिका खारिज की कहा याचिका करता का मामला जनित का नहीं है इसलिए सुनवाई नहीं हो सकती एमपी में शिवरा सरकार कर नया फर्मान ग्रीमंत्री नरोत्तम मिश्टा ने सभी थानों को दिया निर्देश कहा विदेशी घुसपैटियों की पहचान कर उनके खिलाफ अभ्यान चलाया जाए यूपी एमपी के बाद बिहार में बुल्डोजर का जोर बकसर हत्यकार में फरार पांच आरोफियों के घर पर चला बुल्डोजर दो घर जमी दो अब बिहार में भी अवैद निर्मान पर बुल्डोजर राज्य की भूम सुधर मंत्री राम सुरत राई ने कहा राज्य के सभी जिलों में अवैद अतिकर्मन पर बुल्डोजर चलाया जाएगा जो बिहार सरकार के जमीनों पर अतिकर्मन चलिया है वैसे जब उहां पर बुल्डोजर चलेगा बिहार की नेता प्रति पक्तियस्वी यादव का बीजेपी पर हमला कहा बीजेपी जब चुनाव या उप चुनाव खारती है तो ऐसा ही करती है बोचोहां में हार से बीजेपी बौखलाई हुई है जारखंड के गिरड़ी में पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाने से हड़कंप मुख्या प्रत्याशी के नामंकन के जुरूस में लगाए गए नारे पुलिस दे प्रत्याशी मुहमद शाकिर समे तीन लोगों को किया गिरफतार बिटेन के प्रतार मंत्री बोरिस जॉंसन पहुचे दिल्ली आज सुभा साढ़े ग्यारा बजे प्रतार मंत्री मोदी से करेंगे मुलाकात दोनों के बीच कई एहम समझोतों पर होगी चर्चा बिटेन के प्रतार मंत्री बोरिस जॉंसन और भारती उद्योगपती गौतम अडानी की शांतिग्रा में हुई बैठक अडानी के नई प्रोजेक्ट को लेकर जताई जा रही है उम्मीद बिटिश पी-एम बोरिस जॉंसन और गुजराद के सी-एम भुपेंद्र पटेल गांधी नगर गिफ्ट से टी भी गए गुजराद बाय टेक्नोलोजी नुवरस्टी के कारेकर में शरकत की गुर्तेक बहादर के 400 प्रकाश पर प्रप्रधान मंत्री मोधी ने विशेश डाक्टिकेट और 400 पर का सिक्का किया जारी पहली बार सूर्यास्त के बाद लाल किले से देश को संबोधित किया आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पस प्रदर्शन की उमीद कर रही है प्रदान मंत्री मोधी ने कहा देश पूरी निष्टा के साथ गुरू के आदर्श पर आगे बढ़ रहा है आज भारत अपना फैसला खुद कर रहा है हमारे गुरू ने ऐसे ही भारत का सपना देखा था अज भारत हुमी है शिर्फ एक देश लहीं है बल्की हमारी महान विरासट है महान परंपरा है कि इस से हमारे है कि रखाश पर्च के मांके पर ल और लुए ससी ये कानून पर भीबले पीयम मोधी का इस कानून से पर उसी देशों से आए लोगों के लिए बारत की नागरिक्ता का रास्ता साफ किया है क्योंके हमारे गुरुआं ने हमें मानवता को सर्वो पर ही रखने की सीख दिये पियम मोदी ने कहा आज दुनिया भारत की ओर देख रही है भारत कभी किसी देश के देश और समाज के लिए खत्रा नहीं बना हम पूरे विश्व के कल्यार की सोचते हैं बड़ी बड़ी सत्ताइं मिट गई बड़े बड़े तुफान चांद हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है पिये मोदी ने लाल केले के ट्यास को भी आत किया कहा लाल केला कई एहम कालखंडो का साक्षी रहा है इसने गुरुत एक बादुर जी की शाहज़त को भी देखा और देश के लिए मर मिटने वालों के होसले को भी परखा है हरिद्वार और दिली की धन संसत के दौरान भड़काओ वाशन के मामले में सुप्रीम कोट में आज सुनवाई पिछले अफ़ते कोट ने उत्राखंड सरकार से स्टेटस रिपोर्ट तलब की थी भी मंत्री अबिच्छा का आज भोबाल दोरा बंसमीतियों समय तानिकारिकर में शामिल होंगे सुरक्षा के तगणे इंतजाम 3000 पुलिस कर्मी तैना जंबूरी मैदान पे चुकी भारी संख्या में जनसमू रहेगा उसको देखते हुए थानी नगरी पुलिस का बल लगा है साथ ही पुलिस मुख्याले द्वारा दिया गया अतरिक जो बल है इसको भी डेपलॉय किया गया है बीजेपी अध्यक जेपी नडड़ा का दो दिन कमिश्ण हिमाचिल प्रदेश आज कांगरा में रोडशो और जनसभा करेंगे दिल्ली में सोनिया गांधी के घर प्रशान किशोर की मौझूद्की में होगी एहम बैठक प्रशान किशोर के कॉंग्रस में शामिल होने पर जर्चा संभग महरास्त्र की मंत्री नावाब मले की आचिका पर भी आज सुप्रीम कोर्ट में सुन्वाई रख कर लाए गये ते चार्षीत की पेपर्स बिहार के पूरु सीम लालु परसाद यादव की जिमाना त्याचिका पर आज जारकन हाई कोट में सुनवाई चारा घुटाला मामले में गिरफतार हैं लालु यादव केंद्रे स्वास्तमंत्री मंसुप मांडविया की आज दो पहर तीन बजे प्रस कॉनफरेंस साथ में इंडिया फार्मसेटिकल एंड मेडिकल डिवाइस कॉनफरेंस 2022 को लेकर करेंगे बाद दुज्रात की वधायक जिगनेश मेवानी को असम के कोकरा जार से ले जाया गया मेवाडी को असम को लिसने गिरफतार किया है सोचल मीडिया पर टिपड़ी से जुड़े केस में गिरफतार है ABP News आपको रखे आगे